नमस्कार, आप देख रहे हैं Exam Tour. अभी अभी BPSC TRE टू का यानी कि फिर से Result घोषित किया गया है। Result की संख्या बहुत कम है, लेकिन इस पर भी अभ्यर्थी लगातार कई सारे प्रश्न कर रहे हैं और आयोग के द्वारा एक नोटिस दिया गया है और नोटिस में क्या है इस पर नवीन सर से चर्चा करेंगे। जो भी शिक्षक अभ्यर्थी हैं इस वीडियो को मैक्सिमम देखें और मैक्सिमम शेयर करें ताकि आपका बात आयोग तक, माननीय मुख्यमंत्री तक, उप मुख्यमंत्री तक और शिक्षा विभाग तक पहुंच सके। सर आपका स्वागत है Exam Tour.
जी, बहुत-बहुत धन्यवाद।
सर खुशी की बात है, कम से कम Result BPSC TRE टू का दिया गया फिर से।
खुशी की बात तो है, लेकिन BPSC का ये ऑटोक्रेट रवैया अ, इससे भी ज़ाहिर होता है।
जी। जी।
आप देखिए अ, ये जो आज Result दिया गया है, एक्चुअली में BPSC दावा आपत्ति के लिए अ, टाइम दिया था कि आप 3 जनवरी से लेके 13 जनवरी तक अपनी दावा आपत्ति दर्ज कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
अगर किसी भी रूप में अ, उसमें कई सारा कॉलम बनाया गया था, तो अगर आपको दिक्कत है तो उसके अकॉर्डिंग आपको दावा आपत्ति करना है।
हम्म।
और इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि अ, छात्र अपनी आपत्ति दर्ज कराते समय शपथ पत्र के साथ साक्ष्य भी संलग्न होना चाहिए था।
हम्म।
अ, इतने स्पष्ट रूप से निर्देश के बाद भी निम्नांकित अभ्यर्थियों के द्वारा ना तो शपथ पत्र दिया गया है, ना ही अपनी आपत्ति के साथ-साथ साक्षी संलग्न किया गया है।
हम्म।
अब देखिए कि इसके आलोक में निर्धारित अवधि तक कुल 1231 अभ्यर्थियों के द्वारा आपत्ति दर्ज कराई गई, जिसमें 737 अभ्यर्थी के द्वारा शपथ पत्र संलग्न किया गया और चार सौ चौरानवे आपत्ति बिना शपथ पत्र के थे।
जी। मतलब उस कोई शपथ वगैरह नहीं लगा।
नहीं, जिसमें सड़सठ की पुनरावृत्ति है, मतलब दो बार उन्होंने किया है, यानी 427 अभ्यर्थी को छोड़ करके।
जी। जी।
ठीक है, आपने अ, सात सौ सैंतीस अभ्यर्थियों का Result दिया है, लेकिन बाकी जो चार सौ सत्ताईस अभ्यर्थी थे उनके विरुद्ध देखिए इन्होंने क्या किया है।
हम्म। जी।
अ, उक्त सभी 427 अभ्यर्थी जिनके द्वारा बिना शपथ पत्र एवं साक्ष्य के अपनी आपत्ति दर्ज कराई गई, उनके द्वारा आयोग के आदेश के उल्लंघन के साथ आयोग के बहुमूल्य समय बर्बाद किया गया।
जी। जी। जी।
साथ ही आयोग पर अनावश्यक एवं तथ्यहीन आरोप लगाते हुए आयोग की छवि, छवि को धूमिल करने का प्रयास किया गया। आयोग आपके इस कृत्य के विरुद्ध निर्णय लेने के लिए बाध्य है। अब आप बताइए कि आप कह रहे हैं कि आयोग का समय नष्ट किया गया है, बहुमूल्य समय।
जी। जी।
आप क्या किए हैं?
जी।
आप लगातार इस बात के शुरू से दावे करते रहे हैं कि मल्टीपल Result के जगह पर हम सप्लीमेंट्री Result जारी करेंगे और जरूरत हुआ तो दो बार भी Result अगर हमको देना पड़े तो फिर उसको भी देंगे, अगर दोबारा भी मल्टीपल वाले बच्चे आ जाते हैं तो वहां पर भी देंगे।
जी। जी। जी।
तो क्या आपने इन छात्रों के साथ Result ना दे करके सप्लीमेंट्री उनको मानसिक तनाव पहुंचाने का काम आप नहीं किए?
जी।
जिन बच्चों का टाइप में था, जिन बच्चों को एक नंबर दो नंबर से कम था, डेट ऑफ बर्थ में मामला फंस रहा था, तो कितना ब-, बच्चे वो मानसिक कष्ट से गुजर रहे होंगे, क्या आपने इसकी कल्पना की?
डेट ऑफ बर्थ। हम्म।
और ये अभ्यर्थी जो दावे अपने पेश किए, शपथ पत्र अगर नहीं दे पाए जानकारी या साक्ष्य के अभाव में, यानी कि कोई कोई आपसे प्रश्न भी नहीं कर सकता है, इसका मतलब तो यही हुआ।
जी।
ये तो एकदम आप तानाशाही रवैया अपनाए हुए हैं कि आप ये भी धमका रहे हैं कि आपके ऊपर क्यों नहीं कानूनी कार्रवाई की जाए।
जी, फिर से समय दिया गया है।
तो कितने, हाँ, कितने स्टूडेंट डर से, बहुत स्टूडेंट मेरे पास आते हैं, डर से आपत्ति व्यक्त, सही में सार्थक उनका था, तब भी डर से उन्होंने आपत्ति व्यक्त नहीं किया कि पता नहीं अगर थोड़ा भी ऊपर नीचे हो जाएगा, गलती हो जाएगा तो कहीं हमको सब दिन के लिए बाहर तो BPSC से नहीं होना पड़ जाएगा।
ये डर बना रहता है।
ये डर बनाए हुए हैं, ये बिल्कुल डर बनाए हुए हैं।
जी।
अब बताइए कि स्थिति ऐसी आ गई है।
सर ब सर टीआरई को लेकर आज मिलर हाई स्कूल में जो जदयू कार्यालय के जस्ट बगल में है, वहां पे इतना बच्चे इकट्ठा हुए थे, मैं उसका कवर कर रहा था। सभी बच्चे रो रहे थे कि सर के द्वारा 4 जनवरी को बोला गया कि सप्लीमेंट्री पर काम चल रहा है, बहुत जल्द Result आ जाएगा। उसके बाद पेपर वगैरह में सब में निकल गया कि शिक्षा विभाग ने भेजी, बहुत जल्द Result, और उसके बाद साफ तौर पर बदल दिया गया कि Result.
हमको तो लगता है कि शिक्षा विभाग हो या BPSC, लगता है कि सेंटीमेंट नाम का कोई चीज ही नहीं है, पूरी तरीके से समाप्त हो चुका है। मानवीय पक्ष भी होता है, मानवीय वैल्यू। आप किसके लिए बने हैं, आप किसके लिए बने हैं? इन्हीं अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए है ना सारा कुछ। आप जो इतना सिस्टम डेवलप किए हैं और एकदम तानाशाही रूप से कहते हैं कि क्यों नहीं आप पर कानूनी कार्रवाई की जाए। आपने बहुमूल्य समय बर्बाद किया है, आपका बहुमूल्य समय बर्बाद चला गया, और इतने अभ्यर्थी जो लगातार Result का वेट कर रहे थे उनका क्या हुआ? उनके समय का कोई वैल्यू नहीं है।
सर ये भी तो हो सकता है जो विद्यार्थी इसके पक्ष में होंगे अगर नहीं आप, आ, आपत्ति किए तो उनका Result नहीं आएगा। अगर गलत
नहीं, ये स्टूडेंट को निरीह प्राणी समझ लिए हैं कि हम जो करेंगे मनमानी छात्र सहते रहेंगे, कोई हमारे विरुद्ध आवाज नहीं उठा सकता है।
जी। जी।
आप देखिए ना कितना जगह पे लूप होल है। आप इतना कलिष्ठ भाषा का यूज करते हैं समझाने में, अरे आम भाषा का यूज कीजिए कि आम अभ्यर्थी भी हर बात को समझ जाए। महिला पुरुष अभ्यर्थी का कट ऑफ कैसे बराबर बराबर चला गया, 35% आपने हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात कही है, और अदर स्टेट के महिलाओं को यहाँ के महिलाओं में कैसे आरक्षण का लाभ दिया गया, 100 सवाल है। आप दोबारा री एग्जाम हुआ मैथ के बच्चों का, इतना टफ क्वेश्चन कैसे आ गया, आ, थोड़ा बहुत अंतर रहता है तो समझ में आता है, तो इतना बड़ा दायरा, इतना बड़ा गैप कैसे हो गया। 100 जगह BPSC का लूप होल है, तो उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आज अभ्यर्थी जिन्होंने कि शपथ पत्र साथ में नहीं लगाया है, तो आप कह रहे हैं कि उनके विरुद्ध क्यों नहीं सख्ती से कार्रवाई की जाए। ये कहां तक जायज है आप बताइए, कहां तक स्टूडेंट बर्दाश्त करे इस बात को?
सर क्या उम्मीद बन रहा है जिस तरीका से 4 जनवरी को बताया गया, या अतुल सर जो ट्वीट करते हैं उस पर कायम रहते हैं, काम भी करते हैं, क्या अभी भी उम्मीद है कि सप्लीमेंट्री दे दिए?
नहीं, कहाँ कायम रहते हैं?
जी।
आप देखिए माननीय चेयरमैन सर कितनी बार इन बातों को दोहरा चुके हैं, आप उनका वीडियो क्लिप निकाल लीजिए कि सप्लीमेंट्री Result देंगे सब।
जी।
आज शिक्षा विभाग अचानक कहते हैं कि एक महीना पहले हमने Result एक महीना पहले Result जारी हो चुका था, इसलिए अब सप्लीमेंट्री Result देते हैं तो अदालती कार्रवाई हो जाएगी, अदालत में मामला चला जाएगा। यानी कि आपके गलती और BPSC के बीच के गैप का नुकसान आखिर ये छात्र क्यों उठाए? इसमें छात्र की गलती है। लेकिन आप 14,700 ही सप्लीमेंट्री Result देते, देना तो चाहिए आपको पच्चीसों हजार से ऊपर, उतनी सीटें आपकी वैकेंट हुई है, लेकिन 14,700 भी तो कम से कम सप्लीमेंट्री Result देते, उतना घर परिवार तो रोशन होता। आज बच्चे लगातार इतने ठंड में देख रहे हैं मिलर हाई स्कूल और जगह जगह जा करके लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं कि किसी भी सूरत में जो उनका वाजिब हक है उसके विरुद्ध आवाज उठा रहे हैं, Result जारी कर दिया जाए। पता नहीं मंत्री जी का भी क्या स्थिति है, पता नहीं वो भी संज्ञान में लेते हैं कि नहीं। एकदम पॉलिटिकल इस तरह का डायलेमा में फंसा हुआ है सारा डिपार्टमेंट कि इधर आम स्टूडेंट का कोई मतलब ही नहीं है, आम छात्र क्यों क्यों परेशान है उससे कोई मतलब ही नहीं है।
सर क्या सरकार स्थिर नहीं है, यही कारण हो सकता है। कोई मंत्री अभी तक, कोई विधायक कोई एक्शन नहीं लेने को तैयार है। शिक्षा विभा-, विभाग अलग हो गया, BPSC अलग हो गया, शिक्षा मंत्री भी इस पर अभी तक कुछ नहीं बोले कि हाँ बोला गया था तो उस पर देख रहे हैं क्या समस्या है, इस पर कोई कुछ नहीं, ना उप मुख्यमंत्री बोल रहे हैं, ना मुख्यमंत्री बोल रहे हैं, ना शिक्षा मंत्री बोल रहे हैं, कोई नहीं।
सरकार तो कुर्सी बचाने में लगी हुई है। अभी जो आप देख रहे हैं कि माहौल क्रिएट हुआ है, लेकिन जिन अभ्यर्थी जिन अधिकारियों को इसका भार दिया गया था, शिक्षा विभाग हो, BPSC हो, उनको तो इस तरीके से काम करना चाहिए कि आम छात्र परेशान नहीं हो और जो वाजिब आपने नोटिफिकेशन में जो भी बातें लिखी थी उसको तो कम से कम फॉलो करना चाहिए कि जब मन होगा आप कुछ से कुछ, कुछ से कुछ अपने हिसाब से लेकर के सारा सिस्टम को चलेंगे। कैसा आपका टेक्नोलॉजी है कि इतना ज़्यादा अंतर हर चीज़ में समझ में आ रहा है, इतने इतना हाई कट ऑफ जाता है फिर भी आपका सीट वैकेंट रह जाता है। ये एक गहरी साजिश है कहीं ना कहीं कि अधिक से अधिक वैकेंसी बचा करके अगली बार फिर इतनी वैकेंसियां दिखाने का हम काम करेंगे।
आ, जो भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं जरूर मैक्सिमम शेयर करें ताकि आपकी बात, आपकी आवाज वहां तक पहुंचे और आप लोग की जो डिमांड है उसकी संज्ञान ली जाए। Result तो दिया गया, लेकिन इस Result पर भी कई सारे प्रश्न उठ रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है, जो आपत्ति दावा किए थे, यदि किसी कारण से भी दावा कर दिए, उनके पास, अ, शपथ पत्र नहीं था तो उन पर भी कानूनी कार्रवाई किया जा सकता है। और लगातार।